चलो भाई, तो अब हमरे मन मसूर कर जानकारी लेवब। इकर लगिन खेत कर तैयारी का लखे करब रो रे से के जाना थे। तो खेत कर तैयारी लगिन दो तीन धाव देसी हर से खेत के जोत के पाटा चलाए देख चाहिए। अगाइत खरीफ कर फसिल और धान के काटल पाछे मध्यम भूमि में मसूर कर खेती करें। बुने कर बेरा मसूर कर बुने बेस बेरा अक्टूबर कर दोसर हफ्ता से नवंबर कर दोसर हफ्ता तक होयल। बिहिन कर दर बिहिन दर 30 किलोग्राम प्रति हेक्टर में होयल। उर्वरक कर मात्रा 25 अनुपात 50 अनुपात 25 अनुपात 20 किलोग्राम एन पी के एस प्रति हेक्टर में होए चाहिए। इकर अलावे इकर में यूरिया, डीएपी और म्यूरेट ऑफ पोटास कर भी प्रयोग होयल। यूरिया कर प्रयोग लगिन 12 किलोग्राम प्रति हेक्टर में प्रयोग करे चाहिए। यूरिया कर मात्रा 12 किलोग्राम प्रति हेक्टर होए चाहिए। डीएपी कर मात्रा 110 किलोग्राम प्रति हेक्टर होए चाहिए और म्यूरेट ऑफ पोटास कर मात्रा 40 किलोग्राम प्रति हेक्टर। जीवाणु खाद बुने से पहले बिहिन के राइजोबियम कल्चर से दवाई करल बेस रहेल। अब इकर निकाई और गुड़ाई। मसूर कर फसल में दो धाव निकाई गुड़ाई करे दरकार रहेल। पहिल धाव इकर निकाई गुड़ाई 20 से 25 दिनक बादे और दोसर धाव 40 से 45 दिनक बादे रहे चाहिए। पटायक दो धाव हलुक पटाए देले उपज बढ़िया होल। पहिल धाव 25 से 30 दिनक बादे और दोसर धाव 40 से 45 दिनक बादे पटाल बेस रहेल। खरपतवार कर नियंत्रण। खरपतवार कर नियंत्रण ओहे लखे करेक चाही जे लखे बूट में करल जाए रहे। अब इकर कटनी, दौरी और भंडारण। पौधा और फरमन जखन पाइक के पियर होए जाए तो हसुआ से काट के फसिल के रौद में सुखाए के ढेढ़ाए देवें। दाना छिनंग जाए छिनगाए देवें और सफा कर लेवें। मसूर कर दाना के रौद में सुखाए के बढ़िया से सुखाए के और भंडारण कर देव।